दोस्तों, महिंद्रा ने यहाँ पर लॉन्च कर दी है नई पिकअप ट्रक, जिसका नाम है सुप्रो एक्सेल पिकअप ट्रक। दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त पिकअप ट्रक है, नए लुक और नए फीचर्स के साथ। तो आज हम इसको कंपेयर करने वाले हैं टाटा मोटर्स की नई लॉन्च हुई Tata Intra V seventy pickup truck के साथ। दोस्तों, वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग, नॉलेजेबल होने वाला है। वीडियो को अंत तक देखिए और हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही गाड़ियों से रिलेटेड, ऑटोमोबाइल से रिलेटेड और व्हीकल्स से रिलेटेड वीडियो आपके लिए लेके आते रहते हैं। दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। फिर से आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को प्लीज़ आप लोग अंत तक ज़रूर देखिए। दोस्तों, दोनों गाड़ियों के कंपैरिजन में हम सबसे पहले कंपेयर करने वाले हैं दोनों गाड़ियों के इंजन को। तो यहाँ पर इस जब मैं इंजन की बात करता हूँ तो सुप्रो एक्सेल में आपको 909 सीसी का यहाँ पर दो सिलेंडर वाला B S six diesel engine यहाँ पर लगा के महिंद्रा के द्वारा दिया जाता है। वहीं जो टाटा का इंट्रा वी सेवेंटी पिकअप आता है, इसमें आपको 1.5 लीटर का चार सिलेंडर वाला B S six diesel engine देखने को मिलेगा। दोस्तों, इंजन को कंपेयर करने के बाद हमको पता चल रहा है कि जो टाटा इंट्रा वी सेवेंटी का इंजन है, नंबर ऑफ सिलेंडर्स में सुप्रो एक्सेल से डबल है और जो इंजन की कैपेसिटी है उससे भी ये आगे है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इन दोनों गाड़ियों के इंजन के पावर के बारे में। तो सुप्रो एक्सेल में आपको 19.4 किलोवाट की मैक्सिमम पावर देखने को मिलेगी। वहीं जो टाटा का इंट्रा वी सेवेंटी पिकअप आता है, इसमें आपको 59.5 किलोवाट की मैक्सिमम पावर यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो पावर में यहाँ पर आपको बहुत डिफरेंस देखने को मिलने वाला है। दोस्तों, अगर बात करें दोनों के टॉर्क के बारे में, तो सुप्रो एक्सेल में आपको 55 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिलेगा। वहीं टाटा के इंट्रा वी सेवेंटी पिकअप में आपको, अगर मैं मैक्सिमम टॉर्क की बात करूं तो इसमें आपको मैक्सिमम 220 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलेगा। दोस्तों, बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, यहाँ पर क्लियरली प्रूफ हो रहा है कि जो टाटा इंट्रा वी सेवेंटी का इंजन है कंपेयर टू सुप्रो एक्सेल बहुत बड़ा इंजन यहाँ पर रहेगा। दोस्तों, अब हम बात करेंगे दोनों के गियर बॉक्स के बारे में। तो यहाँ पर सुप्रो एक्सेल में फाइव स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिलेगा, जिसमें आपको पाँच फॉरवर्ड और एक रिवर्स गियर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। वहीं जो टाटा का इंट्रा वी सेवेंटी पिकअप आता है, इसमें भी आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिलेगा, जिसमें आप पाँच फॉरवर्ड और एक रिवर्स गियर का ऑप्शन देखेंगे। दोस्तों, नेक्स्ट हम बात करेंगे दोनों गाड़ियों के कैबिन के बारे में। तो यहाँ पर सुप्रो एक्सेल में डी प्लस वन यानी कि एक ड्राइवर के साथ एक को ड्राइवर के बैठने की व्यवस्था कैबिन में दी गई है। वहीं टाटा के इंट्रा वी सेवेंटी में भी डी प्लस वन यानी कि एक ड्राइवर के साथ एक को ड्राइवर के बैठने की व्यवस्था मिल जाती है। दोस्तों, दोनों जो कैबिन है बहुत ज़्यादा खूबसूरत अंदर से हैं, इंटीरियर से हैं, बहुत ही अच्छी सीटिंग कैपेसिटी सीटिंग इसमें दी गई है और लुक भी बहुत ज़बरदस्त है। बाहर से भी लुक बहुत ज़बरदस्त आपको देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें दोनों के स्टीयरिंग सिस्टम के बारे में, तो सुप्रो एक्सेल में आपको मैनुअल स्टीयरिंग देखने को मिलेगा, जिसमें आपको थोड़ा सा हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग का जो फील रहता है वो यहाँ पर नहीं रहेगा। और वहीं जो टाटा का इंट्रा वी सेवेंटी पिकअप आता है, इसमें आपको हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग लगा के दिया जाता है, जिसके कारण गाड़ी को ड्राइव करना और ड्राइवर का जो कंफर्ट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। दोस्तों बात करें दोनों के सस्पेंशन के बारे में तो सबसे पहले देखेंगे फ्रंट यानी कि आगे के सस्पेंशन को। तो सुप्रो एक्सेल में आपको यहाँ पर leaf spring suspension front side में देखने को मिलेगा। वहीं जो टाटा मोटर्स का इंट्रा वी सेवेंटी पिकअप आता है, इसमें फ्रंट साइड में आपको पैराबोलिक लीफ स्प्रिंग वाला सस्पेंशन देखने को मिलेगा। तो पूरा डिफरेंस आपको फ्रंट सस्पेंशन में दोनों गाड़ियों में देखने को यहाँ पर मिलने वाला है। अगर हम बात करते हैं दोनों गाड़ियों के रियर यानी कि पीछे साइड के सस्पेंशन के बारे में, तो सुप्रो एक्सेल में रियर्स में भी लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन यहाँ पर लगा के दिया जाता है। वहीं टाटा के इंट्रा वी सेवेंटी पिकअप में रियर यानी कि पीछे की तरफ आपको सेमी इलेक्ट्रिक लीप वाला सस्पेंशन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर बहुत बड़ा डिफरेंस सस्पेंशन में दोनों पिकअप में रहने वाला है। अगर हम बात करें दोनों के ब्रेकिंग सिस्टम के बारे में तो सुप्रो एक्सेल में यहाँ पर आपको हाइड्रोलिक ब्रेक्स देखने को मिलेंगे, फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स और रियर में ड्रम ब्रेक्स देखने को मिलेंगे। वहीं जो टाटा का इंट्रा वी सेवेंटी पिकअप आता है, इसमें भी आपको हाइड्रोलिक ब्रेक्स यहाँ पर टाटा मोटर्स के द्वारा लगा के दिए जाते हैं। फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स और रियर यानी कि पीछे की साइड आपको यहाँ पर ड्रम ब्रेक्स देखने को मिलेंगे। तो ब्रेक्स में भी यहाँ पर आपको कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों फ्यूल टैंक की बात करूँ तो सुप्रो एक्सेल में आपको 30 लीटर मैक्सिमम कैपेसिटी का डीजल टैंक यहाँ पर लगा के दिया जाता है। वहीं टाटा मोटर्स के इंट्रा वी सेवेंटी पिकअप में 35 लीटर मैक्सिमम कैपेसिटी का डीजल टैंक आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर 5 लीटर जो टाटा इंट्रा का वी सेवेंटी पिकअप है, इसमें एक्स्ट्रा फ्यूल फिलिंग कैपेसिटी आपको मिल जाती है। इसका tank compare to Supro XL आपको बड़ा देखने को मिलेगा। दोस्तों बात करें दोनों के टायर्स के बारे में तो सुप्रो एक्सेल में आपको 155 आर थर्टीन के टायर्स देखने को मिलेंगे। फ्रंट में दो टायर, रियर में दो टायर और एक स्पेयर टायर महिंद्रा के द्वारा यहाँ पर आपको दिया जाता है। वहीं टाटा का जो इंट्रा वी सेवेंटी पिकअप आता है, इसमें आपको two fifteen by seventy five R fifteen के टायर्स देखने को मिलेंगे। यहाँ आपको फ्रंट में दो टायर, रियर में दो टायर और एक स्पेयर टायर टाटा मोटर्स देता है। तो क्लियरली आप देख सकते हैं इंट्रा वी सेवेंटी के tyres compare to Supro XL बड़े साइज़ के यहाँ पर रहने वाले हैं। दोस्तों अगर हम बात करते हैं दोनों पिकअप्स के व्हील बेस के बारे में तो सुप्रो एक्सेल जो महिंद्रा की पिकअप है, इसका व्हील बेस रहेगा 2050 mm का। वहीं जो टाटा मोटर्स की Tata Intra V seventy pickup आती है, इसका व्हील बेस रहेगा 2600 mm का। तो टाटा मोटर्स का व्हील बेस यहाँ पर ज़्यादा देखने को आपको मिलेगा। अगर हम बात करें दोनों पिकअप ट्रक्स के लोड बॉडी की डायमेंशंस की, तो सुप्रो एक्सेल की लोड बॉडी की लेंथ 8.2 फीट रहती है और यहाँ पर सुप्रो एक्सेल की जो लोड बॉडी की चौड़ाई रहती है ये रहती है 5 फीट के करीब। वहीं जो टाटा मोटर्स का इंट्रा वी सेवेंटी पिकअप आता है, इसकी लोड बॉडी की लेंथ रहती है 9.7 फीट के करीब और चौड़ाई लगभग यहाँ पर आपको 5.7 फीट के करीब देखने को मिलेगी। तो टाटा मोटर्स के टाटा इंट्रा वी सेवेंटी की जो लोड बॉडी है, सुप्रो एक्सेल से बड़ी साइज की लोड बॉडी यहाँ पर आपको लंबाई और चौड़ाई में देखने को मिलेगी। दोस्तों दोनों की जो मैक्सिमम स्पीड है, सुप्रो एक्सेल की जो मैक्सिमम स्पीड है 70 किलोमीटर पर आवर की मैक्सिमम स्पीड इसकी रहेगी। वहीं जो टाटा मोटर्स का Tata Intra V seventy pickup आता है, इसकी जो मैक्सिमम स्पीड रहेगी 80 किलोमीटर पर आवर की रहेगी। तो मैक्सिमम स्पीड में भी आपको डिफरेंस देखने को यहाँ पर दोनों पिकअप ट्रक्स में रहेगा।
दोस्तों नेक्स्ट हम बात करेंगे दोनों की ग्रॉस व्हीकल वेट कैपेसिटी के बारे में। तो सुप्रो एक्सेल का ग्रॉस व्हीकल वेट यानी कि जी वी डब्ल्यू रहता है उन्नीस सौ अस्सी के जी, यानी कि लगभग दो टन के करीब। वहीं यहाँ पर Tata Intra V seventy का जो gross vehicle weight G V W रहता है बत्तीस सौ दस के जी, यानी कि थ्री पॉइंट टू टन के करीब रहता है। वहीं पेलोड कैपेसिटी की बात करूं तो सुप्रो एक्सेल में आप लेके जा सकते हैं नौ सौ के जी तक का पेलोड, मतलब यहाँ पर एक टन से कम तक का पेलोड आप लेके जा सकते हैं। वहीं Tata Intra V seventy pickup जो है इसका पेलोड कैपेसिटी रहेगा सत्रह सौ के जी, इसमें आप लगभग वन पॉइंट सेवन टन तक का पेलोड लेके जा सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त डिफरेंस आपको पेलोड कैपेसिटी में देखने को मिलेगा। माइलेज की बात करूं तो सुप्रो एक्सेल का माइलेज रहेगा 23.61 किलोमीटर पर लीटर का। वहीं जो टाटा मोटर्स की Tata Intra V seventy pickup आती है इसमें आपको लगभग तेरह से पंद्रह किलोमीटर पर लीटर का माइलेज देखने को मिल सकता है। जो हम आपको माइलेज की इन्फॉर्मेशन बता रहे हैं बेस्ड ऑन इंटरनेट research बता रहे हैं। एग्जैक्ट माइलेज के लिए आपको एक बार रिक्वेस्ट करेंगे कि आप दोनों कंपनियों के शोरूम में विजिट करके वहां जाके इसका एग्जैक्ट माइलेज पता कर सकते हैं। दोस्तों फाइनली बात करूं दोनों गाड़ियों के प्राइस के बारे में तो सुप्रो एक्सेल को महिंद्रा ने यहाँ पर रखा है six point six one lakh rupees के एक्स शोरूम प्राइस से, और टाटा के इंट्रा वी सेवेंटी जो पिकअप है ये आती है लगभग आठ से नौ लाख रुपीज़ के एक्स शोरूम प्राइस में आपको मिल सकती है। जो हम आपको दोनों पिकअप ट्रक्स का प्राइस बता रहे हैं ये हम आपको बेस्ड ऑन इंटरनेट research दोनों पिकअप ट्रक्स का एक्स शोरूम प्राइस बता रहे हैं। एग्जैक्ट ऑन रोड प्राइस के लिए आपको विजिट करना पड़ेगा महिंद्रा की लाइट कमर्शियल व्हीकल की डीलरशिप को और टाटा मोटर्स की लाइट कमर्शियल व्हीकल की डीलरशिप को। दोस्तों वीडियो कैसा लगा हमें comment सेक्शन में फीडबैक दीजिए, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।